हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Competitive Academia में। RO/ARO 2016 का जो Re Exam होने वाला है 20 September को, तो उसमें आप सिर्फ 9 दिन रह गए हैं, 10 दिन भी नहीं रह गए हैं। तो इन 9 दिनों में आपकी क्या strategy होनी चाहिए कि आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर स्कोर कर सकें। तो बेसिकली ये उनके लिए जिन्होंने 2-3 महीने अच्छे से पढ़ाई कर ली है, लेकिन अब लास्ट का एक वीक बचा है और उसमें उन्हें क्या strategy अपनानी चाहिए कि मैक्सिमम वो स्कोर कर सकें। 10 दिन में आप पढ़ के तो नहीं ला सकते, आप 120 भी लाना मुश्किल हो जाएगा। तो इसमें सबसे मेन टॉपिक हैं 3, जो 10 दिन के अंदर आपको 10 दिन में करना है, लास्ट के जो बचे हुए हैं। एक तो टेस्ट सीरीज़, दूसरा करंट अफेयर्स और तीसरा हिंदी। I hope आप लोगों ने पहले भी टेस्ट सीरीज़ की होगी RO/ARO 2016 के लिए ही, इन 10 दिनों से पहले भी। लेकिन इन 10 दिनों में आप कम से कम, या ज़्यादा से ज़्यादा नहीं कहेंगे, या सिर्फ 2 या तीन, दो या तीन टेस्ट सीरीज़ ऐसी उठाइए जिसमें आपको जो क्वेश्चन दिए गए हों वो थोड़े एनालिटिकल हों। जैसा कि UPPSC का अब ट्रेंड जैसे जैसे चेंज हो रहा है तो वो UPSC के क्लोज जा रहा है, तो आप ऐसी कोई टेस्ट सीरीज़ उठाइए जिसमें UPPSC की तरह क्वेश्चन दिए गए हों। भले आप UPPSC की ही कर लीजिए जिसमें 150 क्वेश्चन होते हैं, उसको लेकर के कर लीजिए। अगर आरओ की कोई ऐसी मिल जाती तो बहुत अच्छा है। तो इसमें आपको ये देखना है, आपके स्कोर से ज़्यादा या आपके नॉलेज से ज़्यादा इसमें आपको ये जज करना है कि आप ह्यूमन एरर कहाँ पे कर रहे हैं, कहाँ पर ऐसा हो रहा है कि आपको प्रश्न आता है उसके बाद आप उसको गलत कर दे रहे हैं, या फिर ऐसा हो सकता है कि कौन सी ऐसी जगह है जहाँ पर आप वो नंबर चुरा सकते थे लेकिन फिर भी वो प्रश्न गलत हो गया। तो इन चीज़ों को देखना है, यानी कि आप पेपर में ह्यूमन एरर बेसिकली ना करें, तो उसके लिए आपको ये करना है। 2 या 3 एक्सरसाइज टेस्ट सीरीज़ कर सकते हैं और ऐसी उठाइए जिसमें प्रॉपर लास्ट में एक्सप्लेनेशन दिया गया हो, ताकि आपको बुक में ना ढूंढना पड़े एक्सप्लेनेशन और वहीं से आप देख के समझ सके। और किसी ऑथेंटिक कोचिंग इंस्टीट्यूट की हो या कोई दूसरा कोई ऑर्गेनाइजेशन हो, तो ये करना है। और अगर आप ये कर लेते हैं तो कंफर्म है आपके 2 से 3 नंबर हर हाल में बढ़ जाएंगे। आपने इतने दिन तैयारी कर ली है, 2-3 महीने अच्छे से तैयारी कर ली है, तो ईजिली आप 130 135 तक तो हर कोई ले आता है जिसने भी 2-3 महीने अच्छे से पढ़ाई की है आरओ के लिए और पहले से करता आ रहा है, तो हर कोई ले आता है 135 से 40 के बीच में मैक्सिमम लोग इसी में होते हैं। लेकिन ज़्यादातर देखा गया है कि जो मेरिट है वो 140 प्लस ही जाती है। अब इस बार अगर माइनस मार्किंग कर देते हैं तो मेरिट कम जाएगी, लेकिन हम अभी मान के चलते हैं कि माइनस मार्किंग नहीं होगी, मैंने देखा नहीं है ऑन कुछ आयोग की तरफ से आया है उसकी वेबसाइट पे या नहीं आया है। तो अभी मैं मान के चलता हूँ कि माइनस मार्किंग नहीं होगी, पुराने पैटर्न पे ही होगा। लेकिन हो सकता है जो पेपर है, जो करंट सिनेरियो चल रहा है UPPSC का, ज़्यादा टिल्ट है UPSC की तरफ, धीरे धीरे मूव कर रहा है, तो वैसा ही पेपर आएगा। तब भी मैं मान के चलता हूँ कि 140 प्लस ही मेरिट जाएगी या 140 ही मेरिट जाएगी। तो एटलीस्ट आपको अगर एकदम सेफ सिक्योर होना है तो आपको 150 तक लाना ही होगा, कि हो सकता है चार नंबर पाँच नंबर बढ़ जाए, या हो सकता है कि आप एक दो नंबर नीचे आ जाओ। तो अपना टारगेट इतना बना के चलो कि किसी भी कंडीशन में आप सेफ ही रहो। तो आप अगर ये ह्यूमन एरर नहीं करते हैं तो आपके तीन से चार नंबर ईजिली बढ़ जाएंगे, बहुत ईजिली। तीन से चार नंबर आप, तीन से चार क्वेश्चन बेसिकली ये आप बहुत ईजिली बढ़ा लोगे। दूसरा ये है कि करंट अफेयर्स, ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बारह से पंद्रह क्वेश्चन आते हैं और स्कोरिंग होते हैं। अगर आप एक पतली सी बुक ले लेते हैं कोई भी ऑथेंटिक करंट अफेयर्स की जिसमें पूरे साल का दिया गया हो, तो बहुत ईजिली इन अगर बारह से पंद्रह आते हैं तो आप इनमें बहुत आराम से आठ से लेकर के बारह तक क्वेश्चन बहुत आराम से बारह तेरह तक भी आप कर सकते हैं। तो इन दस दिनों में आपने जो करंट अफेयर्स पढ़ा है उसको रिवाइज़ करिए। स्टैटिक पोर्शन आप बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ सकते हैं, कुछ टॉपिक होते हैं स्टैटिक पोर्शन वाले जो आपको इसमें रिवाइज़ करने होते हैं, जैसे कि जो इंडेक्स वाला पोर्शन है, नेशनल पार्क से अगर कुछ ऐसा आ रहा है, या सेंसस हो गया, ये टॉपिक इन लास्ट दिनों में ही पढ़े जाते हैं स्टैटिक के। और बाकी सिर्फ आपको करंट अफेयर्स जितना हो सके, आपने पहले भी पढ़ लिया होगा, लेकिन दो बार तीन बार चार बार रिवाइज़ कर लीजिए, तो ये आपके एक यहाँ से आप नंबर उठा सकते हैं। तीसरा जो सबसे इम्पॉर्टेंट है और सबसे बड़ा टॉपिक है हिंदी। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि शुरू में वो हिंदी के एक दो पेपर करते हैं और वो देखते हैं कि मेरे तो 45 प्लस आ रहे हैं, 50 आ गए, तो वो छोड़ देते हैं। ये आपको कतई नहीं करना है, क्योंकि हो सकता है आपने जो पेपर किए हों उसमें आपके 45 प्लस आ गए हों या 50 प्लस आ गए हों, वो पेपर ईजी हो और जो एग्ज़ाम में आए वो थोड़ा सा टफ हो, या अगर वैसा भी पेपर आएगा तो सभी के 45 प्लस आएंगे, सभी के 50 के आसपास आएंगे, तो फिर आप बेनिफिट नहीं उठा पाएंगे। और हिंदी एक ऐसा सब्जेक्ट है, RO/ARO में एक ऐसा टॉपिक है जिसमें छः टॉपिक हैं और अगर एक एक टॉपिक को आप दो घंटे में ईजिली कवर कर सकते हैं, दो दो घंटे पढ़ लेते हैं, पहला थोड़ा बहुत आपको पढ़ा ही रहता है, तो लास्ट में भी दो दो घंटे भी छः टॉपिक को आप पढ़ लेते हैं तो कंफर्म है आपने अच्छे से अगर पढ़ा है तो आप फिफ्टी प्लस इसमें आराम से निकाल सकते हैं। थोड़ा बहुत आपको पहले से पता होना चाहिए बेसिकली, तभी आप ऐसा कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि आप शुरुआत ही वहीं से कर रहे हैं तो पॉसिबल नहीं है। और आप नहीं भी पढ़ के जाएंगे एकदम, तब भी आपके चालीस के आसपास marks आ जाएंगे। तो ये जो दस नंबर हैं इसमें ये बहुत क्रूशियल हैं और आप स्टैटिक पोर्शन आप एक महीना भी पढ़ेंगे तो लास्ट की जो दस नंबर आपको बढ़ाना होता है वो बहुत मुश्किल हो जाता है बढ़ाना। लेकिन ये हिंदी में आप एक हफ्ते, ये जो नौ दिन बचे हुए हैं इसमें दो दो घंटे सिर्फ रोज़ पढ़ लेते हैं तो बहुत ईजिली आप फिफ्टी प्लस जा सकते हैं। और ये आपको छोड़ के नहीं जाना ये टॉपिक, हर हाल में आपको हिंदी बहुत अच्छे से पढ़ के जाना है ताकि आप इसमें अच्छा स्कोर कर सकें। और रही बात आपकी जीएस की, तो आपने जो बेसिकली पिछले दो तीन महीने में जो पढ़ा है उसके बेसिस पे आपको marks मिलेंगे। उसमें आप ऐसा कुछ नहीं कि दस दिन में आप कुछ पहाड़ तोड़ देंगे, तो ऐसा कुछ नहीं है। आपने जो पीछे पढ़ा है बस उसको और पॉलिश कर सकते हैं। उसमें कुछ टॉपिक जैसे कि सेंसस हो गया, दो से तीन क्वेश्चन आते हैं, कभी चार पांच भी आ जाते हैं, वो आप लास्ट टाइम में रिवाइज़ कर सकते हैं। नेशनल पार्क हो गया जो आप भूल चुके होते हैं, वो लास्ट में रिवाइज़ करना है। और इंडेक्स हो गए, वो आप लिस्ट बना लीजिए, वो दो या तीन बार पढ़ लेंगे इसलिए आपको याद हो जाएगा। एक दो क्वेश्चन तो आते ही आते हैं। तो ये जो छोटे छोटे एक दो तीन चार क्वेश्चन होते हैं, या जैसे कि आपका करंट अफेयर्स में जो खेल वाला आता है, बेसिकली मैं जब भी एग्ज़ाम देता था तो जो लास्ट का एक टॉपिक आता है आ, खेल का, तो उसमें मैं दो या तीन टॉपिक पढ़ता था। बेसिकली जो बैडमिंटन के टूर्नामेंट होते हैं बड़े बड़े, या वर्ल्ड कप वगैरह कोई हुआ बड़ा, या ओलंपिक वगैरह हुए, ये एकदम लास्ट के लिए मैं छोड़ता था, लास्ट डे के लिए, जिस दिन मैं इनको एक टॉप पेज पे लिख लेता था और पढ़ते हुए चला जाता था। एक रात पहले भी पढ़ लिया, अगले दिन भी पढ़ लिया, क्योंकि मुझे पता है इसको मैं रख नहीं सकता, याद करके मैं ज़्यादा दिन नहीं रख सकता कि दस दिन पहले पढ़ूंगा तो मैं भूल जाऊंगा। तो उसको सेम डे के लिए रखता था कि एक दिन पहले पढ़ लिया, सेम डे रिवाइज कर लूँगा, सुबह पंद्रह मिनट में हो जाएगा। तो ये करता था। आपको आप अपने हिसाब से देख सकते हैं किस चीज़ में सुटेबल है, तो आपको ये करना है। तो यही जो लास्ट के एक एक दो दो नंबर हैं छोटे छोटे, ये आपको आगे बढ़ाते हैं। आप जितना आपने पढ़ा है उससे आप हर कोई ले आएगा। लगभग जीएस में 140 में से आप 80 से पचासी तक ले आएंगे, आप कैसे भी करके जाएं अगर आपने दो तीन महीने पढ़ा है। लेकिन इन पचासी में फिर जो पंद्रह नंबर ऐड करना होता है, ये सबसे मुश्किल टास्क है। तो इसमें आपको एक एक नंबर एक एक जगह से निकालना है। तो इसके लिए ये कि आप ह्यूमन एरर ना करें, आपके चार से पाँच नंबर बढ़ जाएंगे। आप सेंसेक्स बहुत अच्छे से लास्ट डे रिवाइज कर लें, आपके दो तीन नंबर बढ़ जाएंगे। आप इंडेक्स पढ़ लें, आपके दो तीन नंबर बढ़ जाएंगे। आप नेशनल पार्क्स वगैरह लास्ट लास्ट में देख लें, और बेसिकली वो आपको ज़्यादा अच्छे ज़्यादा अच्छे से पढ़ने जो करंट अफेयर्स में दिए गए हैं, जो करंट की आपकी पतली सी बुक होगी उसमें जो दिए गए हैं वो। तो ये आपको लास्ट में ये पंद्रह नंबर बढ़ाने के लिए ये सारी चीज़ें करनी है। और हिंदी में आपके पचास marks होने चाहिए कम से कम। तो इधर आपको कम से कम आपको हंड्रेड लाना है और दूसरी तरफ आपको पचास लाना है। तो अब ये रहता है कि अगर आपके पचास में एक दो नंबर कम हो गए इधर, थोड़ा सा पेपर टफ आ गया तो ये आपका जो जीएस है वो आपको संभाल लेगा। वहीं अगर जीएस में आपके दो चार नंबर कम हो गए तो वो पचास नंबर जो उधर आ रहे हैं तो वो संभाल लेगा। बेसिकली अगर आप डेढ़ सौ का टारगेट बना के चलते हैं तो 140 प्लस 145 प्लस आपके आ ही जाएंगे, जिसमें आप एकदम सेफ हो, आपको कुछ नहीं करना, आप आइए मेंस की तैयारी में जुट जाइए, जो इसका सेकंड स्टेप होता है उसमें। तो बेसिकली यही है इसके लिए। तो बेस्ट ऑफ लक आप लोगों के एग्ज़ाम के लिए, बहुत कम टाइम बचा है। तो बेसिकली ये चीज़ें आप इन दस दिनों में अच्छे से फॉलो कर लीजिए, अच्छे से रिवाइज़ कर लीजिए, तो होप आपको marks मिल जाएंगे जितने आपको चाहिए सेफ रहने के लिए, वो 145 प्लस हो या 140 प्लस हो, क्योंकि पेपर के ऊपर भी डिपेंड करता है कि मेरिट कितनी जाएगी। तो बाकी पेपर के बाद ही डिस्कस करेंगे कि कितनी मेरिट जाएगी और कैसा लोगों का एक्सपीरियंस रहा पेपर में। तो चलिए फिर बेस्ट ऑफ लक आप लोगों को, मिलते हैं किसी और लेक्चर में। ओके।